हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं sports Guruji YouTube channel. England tour of West Indies start हो चुका है, आपको पता है टेस्ट सीरीज़ खत्म भी हो चुकी है। दो एक से वेस्ट इंडीज़ ने टेस्ट सीरीज़ जीती। पहले दो मैच बहुत आराम से जीते थे और बहुत अच्छी तरीके से जीते थे, इंग्लैंड को बहुत बुरी तरीके से हराया था। और लास्ट जो मैच था उसमें जेसन होल्डर को बैन लगा दिया था एक मैच का स्लो ओवर रेट की वजह से। तो फिर इंग्लैंड ने वाला मैच जीता था दो एक से, वेस्ट इंडीज़ ने टेस्ट सीरीज़ जीती। अब स्टार्ट हो चुकी है वनडे इंटरनेशनल सीरीज़। तो वनडे की जो ये पाँच मैच की सीरीज़ है, बहुत कुछ इसमें देखने को मिलेगा, क्योंकि अब वर्ल्ड कप का भी जो काउंटडाउन है वो स्टार्ट हो चुका है। सौ दिन रह गए हैं वर्ल्ड कप के अंदर, वर्ल्ड कप स्टार्ट होने में। तो इस वाली वीडियो के अंदर बात करेंगे ड्रीम इलेवन टीम में आपको दूंगा, दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन बताऊंगा और कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताऊंगा और कुछ ग्रैंड लीग के ऑप्शन दूंगा। तो शुरू करते हैं। केंसिंगटन ओवल ब्रिज टाउन बारबाडोस पे मैच होने वाला है। ज़बरदस्त ग्राउंड है, अभी डिस्कस करते हैं क्या क्या इस ग्राउंड पे हुआ हुआ है। Thirty eight one day international matches यहाँ पर हो चुके हैं। अट्ठारह बार बैट फर्स्ट जीती है, अट्ठारह बार ही बॉल फर्स्ट जीती है। एवरेज फर्स्ट इनिंग टोटल आप देख सकते हो टू ट्वेंटी एट का है। एवरेज सेकंड टोटल वन नाइन्टी फाइव का यहाँ पर रहा है। हाईएस्ट टोटल थ्री ट्वेंटी एट का है, जो कि इंग्लैंड ने ही last last to last year कह सकते हो दो हज़ार सत्रह में वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट ही बनाया था। यहाँ पर बहुत आराम से वाला मैच जीता था। लोएस्ट टोटल 91 है। तो बात करते हैं उस वाले मैच की, क्योंकि लास्ट जो ओडीआई है इत्तेफाक से वही वही वाला मैच है, क्योंकि इससे इसके बाद कोई मैच नहीं हुआ है। तो इंग्लैंड ही वापस आकर के खेल रही है एक तरह से। तीन सौ अट्ठाईस रन करे थे इंग्लैंड ने, ऑल आउट ज़रूर हो गई थी, पर उसमें एलेक्स हेल्स के सौ थे और जो रूट का भी एक सौ था। अल्जारी जोसेफ ने चार विकेटें ली थी और जेसन होल्डर ने तीन विकेटें ली थी। फिर वेस्ट इंडीज़ बैटिंग करने बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ा। जोनाथन कार्टर ने यहाँ पे बयालीस रन करे थे, अल्जारी जोसेफ ने बाईस करे थे, लियम प्लंकेट और क्रिस वोक्स ने दो दो तीन तीन विकेटें ली थी। सॉरी, वेदर की अगर हम बात करें तो पार्टली क्लाउडी रहने वाला है। शुरुआत में थोड़ी बहुत बारिश हो सकती है, उसके बाद वेदर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, तो बाद में हमें बारिश देखने को नहीं मिलेगी। मैच के शुरुआत में या फिर दिन के शुरुआत में हम कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत बारिश जरूर हो सकती है, पर इतनी बारिश नहीं होगी कि मैच में खलल पड़े। देखते हैं क्या होता है। इन प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं सीधा सीधा। वेस्ट इंडीज़ की जो प्लेइंग इलेवन वो किस तरह से होने वाली है। इवन लुइस जो है वो इंजर्ड हो चुके हैं, इसलिए जगह खुल गई है निकोलस पूरन या फिर जॉन कैम्बल की। तो जो जॉन कैम्बल या फिर निकोलस पूरन में से कोई एक खेल सकता है इस वाले मैच में। निकोलस पूरन के बहुत हाई चांसेस हैं खेलने के। और अगर हम बात करें यूनिवर्स बॉस जो है वो वापस आ चुके हैं स्क्वाड के अंदर। ये भी उन्होंने अनाउंस कर दिया कि वर्ल्ड कप के बाद वो रिटायरमेंट ले लेंगे वनडे क्रिकेट से। तो क्रिस गेल और निकोलस पूरन जहां तक मुझे नजर आ रहा है दोनों ओपन करते हुए नजर आएंगे। फिर आप देख सकते हो शे होप इंडिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेले थे, बांग्लादेश के अगेंस्ट वनडे सीरीज जो हुई थी वहां पर बहुत अच्छा खेले थे। तो इनफॉर्म बैट्समैन अगर हम निकालें तो शे होप बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त बैट्समैन हो सकते हैं इस मैच में। तो शे होप नंबर तीन पर आएंगे। फिर हम देख सकते हैं यहाँ से डी एम ब्रावो हैं, ये भी ज़बरदस्त बैट्समैन है, पर कुछ फॉर्म अभी साथ नहीं दे रही है क्योंकि बहुत टाइम बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में वापस आए हैं, जो भी इनके मतभेद चल रहे थे आपस में।
वेस्ट इंडीज़ बोर्ड के साथ। फिर अगर हम देखें पाँचवें नंबर पे हेटमायर है, टैलेंटेड बैट्समैन है, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड बैट्समैन है। फिर हम यहाँ बात करते हैं जेसन होल्डर की, नंबर छः पे आएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे क्योंकि अपने दस ओवर करने की कोशिश करेंगे और बैटिंग भी बहुत अच्छी करती है। रोमन पोवल ऐसा लग रहा है हल्के फुल्के इंजर्ड नजर आ रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि कार्लोस ब्रैथवेट उनकी जगह खेल जाए, तो थोड़ा सा ये वाला जो सेक्शन है थोड़ा सा रिस्की रह सकता है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, इन दोनों को ट्राई करोगे, स्मॉल लीग में मत जाना इनके पास। एशले नर्स खेलेंगे, देवेंद्रो बिशु हैं या फिर बिशु की जगह फेबिन एलन भी ट्राई कर सकते हैं, या कॉटरल हैं, इनको भी वो ट्राई कर सकते हैं। अगर हम बात करें फास्ट बॉलर की तो ओशन थॉमस बहुत अच्छे फास्ट बॉलिंग नज़र आ रही है, उन्होंने बहुत इंप्रेस किया है, बहुत तेज़ बॉलिंग करते हैं, कंसिस्टेंटली एक सौ चालीस फेंक सकते हैं। यहाँ से अगर हम बात करें तो कीमार रोच भी हैं जिन्होंने जो कि टेस्ट सीरीज़ के मैन ऑफ द सीरीज़ रहे थे, बहुत अच्छी उन्होंने बॉलिंग करी थी। तो ये इनकी Playing 11 रहने वाली है। अब इंग्लैंड की Playing 11 की बात अगर हम करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जेसन रॉय, जॉनी बेस्टो ही ओपन करेंगे। जॉनी बेस्टो की अगर हम रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे, रिसेंट तो नहीं बोलेंगे, पिछले साल दो हज़ार अट्ठारह की परफॉर्मेंस अगर, अगर आप जॉनी बेस्टो की देखते हो वनडे क्रिकेट में तो बहुत शतक उन्होंने लगाया ओपन करते हुए। एलेक्स हेल्स की जगह भी छीन ली है एक तरह से अगर हम देखें तो जॉनी बेस्टो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं। फिर यहाँ से जेसन रॉय, जॉनी जॉनी बेस्टो ही ओपन करेंगे। फिर नंबर तीन पे जेसन जो रूट आ सकते हैं नंबर तीन पे। फिर ऑइन मॉर्गन के कैप्टन हैं, फिर बेन स्टोक्स हैं, फिर आप देख सकते हो जॉश बटन के विकेट कीपर होंगे, मोइन अली हैं, क्रिस वोक्स बहुत इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। लास्ट ईयर जब दो हज़ार सत्रह की मैं बात कर रहा हूँ, जब यहाँ पे सीरीज हुई थी तो क्रिस वोक्स बहुत ज़बरदस्त चमके थे, तीन तीन विकेटें ले रहे थे और कुछ रन भी बना रहे थे, तो क्रिस वोक्स बहुत इंपॉर्टेंट वैसे भी रहते हैं। लियम प्लंकेट है, मिडिल ओवर्स में विकेटें निकालनी है तो लियम प्लंकेट की तरफ इंग्लैंड जाती है। फिर फिर आते हैं स्पिनर आदिल रशीद, फिर आते हैं मार्क वुड। मार्क वुड भी बहुत तेज़ बॉलिंग कर सकते हैं, तो ये इनकी Playing 11 रह सकती है। टॉम कुरन, डेविड विली और जो डेनली और एलेक्स हेल्स जो हैं वो शायद बाहर बैठ सकते हैं, उनको शायद मौका ना मिले। मेरे हिसाब से Playing 11 ये होनी चाहिए। अब चलते हैं आगे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की तरफ। देखो जेसन होल्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया के अगेंस्ट में उन्होंने दिखाया था, एक आध विकेट निकाल रहे थे और थोड़े बहुत रन भी कर रहे थे, तीस चालीस रन नीचे बैटिंग करते हुए। तो यहाँ पर भी हो सकता है दो तीन विकेट ले सकते हैं और रन भी कर सकते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। वैसे ही क्रिस वोक्स भी बोलूँगा, शे होप, जॉनी बेस्टो और जो रूट, मेरे हिसाब से ये जो पाँच प्लेयर हैं इन पाँच प्लेयर्स को अपनी टीम में आपको रखने की कोशिश करनी है। इन पांच प्लेयर्स को अपनी टीम में रखो, बाकी जो छः प्लेयर्स हैं उनको चेंज कर सकते हो, पर ये पांच थोड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब चलते हैं ग्रैंड लीग के कुछ ऑप्शंस की बात मैं अगर करूँ तो निकोलस पूरन बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन रहेगा। तीस बत्तीस परसेंट लोगों ने इनको लिया हुआ है, ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। जेसन रॉय को पचास परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, अभी जो प्रैक्टिस मैच हुआ था उसमें सौ बनाया था जे जो रूट ने और जेसन रॉय ने, तो देख सकते हो फॉर्म भी ठीक ठाक है और नेट्स में भी बहुत ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे थे, बिल्कुल मिडल हो रही थी उनकी बॉल। तो ये देखना जेसन रॉय भी थोड़े इंपॉर्टेंट रह सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए। फिर क्रिस वोक्स से ज़्यादा लोगों ने इनको लिया नहीं है, डीएम ब्रावो को तो बारह तेरह परसेंट लोगों ने लिया और कहीं ना कहीं एक तरह से ज़बरदस्त प्लेयर है। फिर बटलर हैं और मार्क वुड को भी मैंने इस ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन में रखा हुआ है। तो ग्रैंड लीग में इन प्लेयर्स को ट्राई जरूर कर सकते हो, इनमें से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, जैसे कि मैंने बोला निकोलस पूरन है, रॉय है, वोक्स है, बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे इस वाले मैच में, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन सही में है, बहुत सारे मैच विनर खेल रहे हैं आज के मैच में। तो अब बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की। उससे पहले दिखा देता हूँ आपको Telegram Channel, अगर अब तक यहाँ पर जाकर के सब्सक्राइब नहीं करा तो जाकर के कर लो, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने की मैं कोशिश करता हूँ, जो भी इस मैच से रिलेटेड न्यूज़ होगी या फिर और भी कोई मैच से रिलेटेड न्यूज़ होगी, आपको ज़रूर मैं देने की कोशिश करूँगा। तो अब चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम की तरफ, जो मैंने टीम बनाई हुई है मैं आपको दिखा देता हूँ। ड्रीम इलेवन जो टीम है इस वाले मैच की, तो शुरू करते हैं एक बार। तो आठ घंटे रह गए हैं अभी, हम देखें तो फोर्टी सेवन मिनट्स भी हैं और एक्स्ट्रा। दिखाता हूँ टीम क्या बनाई हुई है। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो शे होप को मैंने लिया हुआ है, क्योंकि कहीं ना कहीं नंबर तीन पे खेलने आने वाले हैं। और देखो वनडे क्रिकेट में इतना नहीं होता कि बैटिंग लगभग आ जाएगी, क्योंकि दोनों की दोनों जो हैं टीम अच्छी खासी टीम है, टक्कर की टीम होगी। वेस्ट इंडीज़ अपने घर पे खेल रही है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, तो अच्छी खासी बैटिंग सबकी आ सकती है, इसलिए जॉश बटलर की भी बैटिंग कहीं ना कहीं आ ही जाएगी। पर शे होप बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहा है, कुछ इस जो सीज़न गया है उनका लास्ट कुछ छः सात महीने गए हैं वनडे क्रिकेट में, बहुत ज़बरदस्त गए हैं। तो शे होप ही बनते हैं मेरे हिसाब से विकेट कीपर ऑप्शन में। चाहो तो बटलर को ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो रूट को मैंने लिया हुआ है, हेटमायर को लिया हुआ है, बहुत टैलेंटेड बैट्समैन है। यहाँ से जॉनी बेयरस्टो हैं और क्रिस गेल को मैंने लिया हुआ है, यूनिवर्स बॉस को। क्रिस गेल को लिया इसलिए, देखो छोड़ भी सकते हो आप, क्योंकि कुछ कह नहीं सकते, बहुत टाइम बाद वापस आ रहे हैं और कभी भी आउट हो सकते हैं, या फिर आउट नहीं हुए तो फिर कभी भी हमारे हाथ से मैच निकाल सकते हैं, क्योंकि गेम इनके हाथ में होती है, जब मारने पे आते हैं तो फिर आप सबको पता है कि क्या ये कर सकते हैं। इवन लुइस को मत लेना भाई, ये इंजर्ड चल रहे हैं। ऑइन मॉर्गन को ट्राई कर सकते हो, नंबर चार पे खेलेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट नंबर चार पे रहते हैं और कैप्टन भी अपनी टीम के, तो कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। जेसन रॉय बहुत अच्छा ऑप्शन रह सकता है आपके पास, लास्ट प्रैक्टिस मैच में उन्होंने बहुत अच्छा खेला था। और डैरन ब्रावो है, एलेक्स हेल्स शायद नहीं खेलेंगे, बहुत कम चांसेस हैं एलेक्स हेल्स के। निकोलस पूरन के थोड़े से हाई चांसेस मुझे लग रहे हैं, इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। तीन जो ऑप्शन है ऑलराउंडर के, उसमें आप देख सकते हो बेन स्टोक्स को लिया हुआ है, जेसन होल्डर है और क्रिस वोक्स हैं। यहाँ से ब्रेथवेट और रोवमैन पॉवेल में से कोई एक खेलेगा। मोइन अली बहुत अच्छा ऑप्शन रह सकता है, क्योंकि अपनी स्पिन के कहीं ना कहीं छः सात आठ नौ दस ओवर भी कर सकते हैं अगर बॉलिंग अच्छी हुई तो। और आदिल रशीद का साथ अच्छा कॉम्बिनेशन बनेगा। अब बॉलिंग की तरफ चलते हैं, तो बॉलिंग की तरफ अगर मैं चलूँ तो यहाँ से मैंने लिया हुआ है एशले नर्स को, जो कि अच्छी खासी बॉलिंग कर लेता है। और ये बात रखना वाली बात कि एंड में आकर के थोड़ी बहुत हिटिंग भी कर लेते हैं, बीस पच्चीस रन भी बना लेते हैं, तो इसलिए एशले नर्स के पास गया हूँ। चाहो तो कीमा रोच के पास जा सकते हो, जो कि टेस्ट सीरीज़ के मैन ऑफ द सीरीज़ रहे थे, तो कीमा रोच एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। ऊपर से अगर हम देखें तो आदिल रशीद रहेगा, पर क्रेडिट थोड़े से नहीं बच रहे हैं, जो मैंने बैटिंग में अच्छे प्लेयर्स लिए हैं, जो ऑलराउंडर में थोड़े सा हाई क्रेडिट वाले प्लेयर लिए हैं, इसलिए इसलिए आदिल रशीद के लिए क्रेडिट नहीं बच रहे हैं। तो यहाँ से मैंने एशले नर्स को लिया हुआ, आप चाहो तो रोच ले सकते हो, बिशु भी ऑप्शन रहेगा। लियम प्लंकेट छोड़ना मत, बहुत अच्छे बॉलर है, मिडिल ओवर्स में विकेटें निकालते हैं। और बैटिंग तो खैर इंग्लैंड के सिर्फ अगर हम मार्क वुड को छोड़ दें, उस उस बस अगर हम बोलें तो दस के दस प्लेयर जो है वो बैटिंग कहीं ना कहीं कर लेते हैं, तो प्लंकेट भी बैटिंग कर लेते हैं। विली खेलेंगे नहीं जहाँ तक मुझे लग रहा है। कॉटरल के भी थोड़े से कम चांसेस हैं, क्योंकि की, कीमो पॉल के इंजर्ड इंजरी होने के बाद कॉटरल स्क्वाड के अंदर आए हैं, अदरवाइज कीमो पॉल टीम में सीधा सीधा खेलते। तो ओशन थॉमस और यहाँ से अगर हम बात करें तो पेस अटैक कीमा रोच का ही होगा मेरे हिसाब से। तो मैंने ओशन थॉमस को लिया हुआ है, आठ क्रेडिट के प्लेयर है, मेरे पास आठ ही क्रेडिट बच रहे थे तो उनको मैंने लिया हुआ है। टॉम कुरन है, यहाँ से अगर हम ऑप्शन बताऊँ तो मार्क वुड भी है, जो कि सेफ ऑप्शन हो सकता है। ओशन थॉमस की जगह हम मार्क वुड को भी ले सकते हैं। तो ये मेरी टीम रहने वाली है, कंटिन्यू करके कैप्टन वाइस कैप्टन बना देता हूँ।
तो कैप्टन वाइस कैप्टन आपने देख लिया, जॉनी बेयरस्टो और शे होप को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया हुआ है। अब यहाँ से देखते हैं ऑप्शंस। तो ऑप्शंस बहुत अच्छा रहेगा जो रूट का, ज़बरदस्त ऑप्शन रहेगा। चौथा अगर मैं आपको ऑप्शन बताऊं तो चले जाना जेसन होल्डर की तरफ, क्योंकि एक दो विकेट ये निकाल लेते हैं और कहीं ना कहीं नीचे आकर के रन्स भी बनाते हैं, तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। स्टोक्स नो डाउट बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो ये कुछ पाँच छः ऑप्शन है। हेटमायर नंबर पाँच पे खेलेंगे, आपको दिखा देंगे, ये भी बहुत टैलेंटेड बैट्समैन है। तो गेल थोड़ा सा रिस्की ज़रूर रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के, टीम में रह सकते हैं पर कैप्टन वाइस कैप्टन के रिस्की रह सकते हैं क्योंकि रिस्की प्लेयर हैं ही। अब शायद वो वाली फॉर्म रही नहीं है, पर किसी को कभी भी गलत साबित कर सकते हैं, कभी भी एक बड़ा स्कोर आ सकता है। 2015 के बाद शायद जब भी वर्ल्ड कप के बाद हुआ है, इनकी कोई सौ भी नहीं है बनाया अभी तक वनडे क्रिकेट में। तो खैर गेल को हमने रखा ही है फिर भी टीम में। तो ये टीम है आपके सामने, कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन जैसे कि मैंने बोला रूट, होल्डर, स्टोक्स, बाकी जॉनी बेयरस्टो को मैंने किया ही हुआ है और वाइस कैप्टन हमारे हैं शे होप। अपने हिसाब से भी टीम बनाओ, आ, सारी इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ, और भी कोई इन्फॉर्मेशन होगी तो Telegram Channel पे मिलेगी, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगी। तुम खुद टीम बनाने के लिए सक्षम हो। अब इतना ही था इस वीडियो में, होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक का बटन दबा के जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।